दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वला अखेल कौपी अधियन छेत्र में सबसे अधिक महत्वपून वस्तु है इसके बिना पड़ाई लिखाई किया जाना संभव नहीं है ये नोटबुक अलग-अलग ब्रैंड और क्वालिटी के साथ मौजूद होती है जिन्हें इनकी क्वालिटी के साथ विभिन कीमतों पर बेची जात है आप भी बहुत क्यम पैसे में नोटबुक का विवपार शुरू कर सकते हैं और अपने ब्रैंडिंग के साथ इन्हें बेच कर खूब लाब कमा सकते हैं नोटबुक बनाने का विवपार कैसे शुरू करें चलिए ये मैं आपको बताती हूं नोटबुक बनाने के लिए विविन कोटिड अथ्वा अनकोटिड पेपर यानि दिस्ता पेपर और गत्ते की आवशक्ता होती है दिस्ता पेपर की कीमत बासट रुपे प्रती किलोग्राम है और कवर के लिए इस्तिमाल होने वला गत्ता एक रुपे प्रती पीस आता है आप निम्ड वेबसाइट के माधिम से ओनलाइं खरीज सकते हैं ये रौ माटीरियल हमने डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में भी आपके लिए वेबसाइट के लिंक दिये हैं जहां आप ये रौ माटीरियल खरीच सकते हैं नोटबुक बनाने के व्यपार में आप क्या लाग उठा सकते हैं जानिए हमारे साथ एक किलो पेपर में लगभग 6-7 नोटबुक बनाई जा सकती हैं यदि इसे रिटेल में बेचे तो 15 रुपे प्रती पीस बिकता है एक नोटबुक बनाने में कुल लागत 11 रुपे की पड़ती है होलसेल में इसी तरह की नोटबुक की कीमत 12-13 रुपे की होती है इस तरह से होलसेल में प्रतेक नोटबुक में 2 रुपे का लाप कमाया जा सकता है इसके लिए तीन मशीनों की आवशक्ता होती है पिनप मशीन, एज स्क्वायर मशीन, कटिंग मशीन ये मशीने चार किलो वाट बिजली लेती हैं और इसे घरेलू बिजली से भी चलाया जा सकता है इन मशीनों की कुल कीमत साड़े पांच लाग से छे लाग के बीच में होती है अगर आप ये मशीने करीदना चाते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट का लिंक देख सकते हैं नोटबुक्स बनाने की प्रक्रिया बहुत ही सरल है यदि एक बर इसके मशीनरी समझ ली जाए तो बहुत असानी से नोटबुक बनाई जा सकती है सबसे पहले शीट को जो कौपी के लिए कवर का काम करता है उसे अच्छे से इस तरह मोडें कि वे कौपी के अनुसार कवर के अकार में आ जाए इसके बाद इसमें जितने पन्ने की कौपी बननी हो उतने कागस को भी मोड कर उसके अंदर डाल दें इसके बाद पिनिंग की प्रक्रिया शुरू होती है इस प्रक्रिया में इन कवर और उसके अंदर डाले गए दिस्ता कागस को पिन करना होता है इसके लिए फोल्ड किये गए दिस्ता को पिनिंग मशीन की सहायता से पिन करना होता है पिनिंग मशीन की सहायता से ये काम असानी से हो जाता है तद पश्चात इसे edge square मशीन पर ले जाकर इसकी finishing करनी होती है finishing यानी cover से भार निकलने अतिरिक पन्ने आदी की छटाई वगारा finishing के बाद notebook पूरी तरह square में हो जाती है इस square मशीन में पहले इसके pinning कस्तान अच्छे अकार में आ जाता है इसके बाद इसकी cutting की जाती है पहले बने हुए copy को सामने से काटें और इसके बाद आवशक्ता होतों बीच से काटके दो भागों में बाट दे pinning किये गए छेतर के अलावा सामने के तीन भागों को काटना होतों कर दूता है झाल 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 इस तरह कुछ ही समय में नोटबुक बनके बिकने के लिए तयार हो जाती है 15 से 20 मिनट के अंदर कम से कम 6 से 8 कौपिया बनके तयार हो जाती है। कौपि बनके तयार हो जाने पर इसे अवशक्ता अनुसार टैक करना पड़ता है। यदि पैकिंग की बात की जाए तो इसे होलसेल अत्वा रिटेल के रूप में पैक किया जा सकता है। होलसेल में पैक करने के लिए बड़े पैकिट्स बनाए जा सकते हैं। बड़े-बड़े बैक्स में डीलर को अवशक्ता के अनुसार कौपी पैक किया जा सकता है। यदि रिटेल में अपना ब्रैंड सीधे-सीधे उतारना चाहते हैं, तो इसके प्रती टाकिट 6 कॉपी का पैक बनाएं और विभिन स्टेशनरी दुकानों पर जाएं और उनको अपनी कॉपियों के रेट्स बताकर आप अपनी कॉपियां बेच सकते हैं दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में पूच सकते हैं हम आपके मदद करने के लिए हमेशा ही तैयार हैं हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें अब दोस्तों पूद्धे पूसंदा इलाइस कमट करें अगर आपने भी तक मार्चे सरे मिली किया है तो प्ली चलों को सबस्थाइब प्लीज इसके प्लीज आपको मिलता रहे जिन पहले से चलों कि लिए उनका बुबत दिन्ने बाद माफसे प्यूंगा ने उड़े साथ त